नमस्कार साथियों, कोरोना की वजह से विद्यार्थियों के हितों को ध्यान में रखते हुए, अभिभावकों के हितों को ध्यान में रखते हुए राज्य के कल्याण के लिए जिस प्रकार से लंबे समय से ऑफलाइन तरीके से शिक्षण कार्य पूर्णतया प्रतिबंधित है, लेकिन अब समय आ चुका है कि राज्य सरकार को उचित फैसला लेकर सभी शिक्षण संस्थानों को चरणबद्ध रूप से संचालित करने की अनुमति दी जाए। क्योंकि हम देख रहे हैं कि जिस प्रकार से बिहार चुनाव की सभाओं में जन सैलाब उमड़ रहा है, जिस प्रकार से हजारों लाखों की संख्या में भीड़ इकट्ठा हो रही है, उसको देखकर खुशी भी है कि जनजीवन वापस सामान्य स्थिति में आ गया है। उसी को ध्यान में रखते हुए राज्य के कल्याण के लिए, शिक्षा को वापस पटरी पर लाने के लिए सभी शिक्षण संस्थानों के हितों और विद्यार्थियों के हितों को ध्यान में रखते हुए वापस शिक्षण कार्य करवाने की अनुमति दी जाए। सभी कोचिंग संस्थानों, सभी गैर सरकारी और सरकारी विद्यालयों को संचालित करने की अनुमति दी जाए ताकि वहां ऑफलाइन तरीके से भी शिक्षण कार्य करवाया जाए। क्योंकि कोरोना की वजह से विद्यार्थियों को शिक्षा में भारी नुकसान हुआ है, उसको भरपाई के लिए अब जल्द शिक्षण कार्य करवाना जरूरी है ताकि विद्यार्थियों का एक साल बर्बाद ना हो। इस ओर राज्य सरकार को जल्द उचित फैसला लेना चाहिए। जय हिंद, जय भारत।